18 जुलाई मंगलवार की रात चुपचाप यहाँ लिख देना यह एक अंक, पैसा पानी की तरह आएगा, पैसा बहाने मार मार कर आएगा। नमस्कार दोस्तों, आज एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है, श्रावण माह का महीना चल रहा है। इसी के साथ ही आज तिथि 18 जुलाई और साथ ही तिथि आज मंगलवार पड़ रही है, दिन आज मंगलवार पड़ रहा है। इसी के साथ ही दोस्तों, आज हम आप लोगों को एक मंगलवार का उपाय बताने जा रहे हैं, जिससे आपको अपने जीवन के तमाम जो भी कष्ट आ रहे हैं, जो भी दुर्बल स्थितियाँ आ रही हैं, जो भी आपके जीवन में तनाव है, सभी से आप लोगों को छुटकारा प्राप्त होगा। जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता है, भगवान जो हनुमान जी होते हैं, इन्हें लोग संकट मोचन के नाम से जानते हैं और ये सत्य है कि इनके मन प्रिय दिन मंगलवार के दिन अगर कोई भी हनुमान जी से जुड़ा हम उपाय करते हैं तो उसका लाभ हमें शत प्रतिशत ही प्राप्त होता है। इसी के साथ ही दोस्तों, आज हम आप लोगों को एक मंगलवार का दिव्य और अचूक उपाय इस 2 से 3 मिनट की वीडियो में बताने जा रहे हैं और इस वीडियो को आप लोगों को पूरा देखना है और इस वीडियो में बताए गए इस उपाय को आप सभी को विधिवत करना है। प्रिय दर्शकों, कहते हैं कि मनुष्य के जीवन में जो अंक होते हैं, अंकों का काफ़ी विशेष महत्व होता है। कहा जाता है कि कई बार कई लोगों के अंकों की वजह से ही भाग्य उदय होता है। जैसे कि कई लोगों के लिए कई प्रकार के अंक होते हैं जो बहुत ही लक्की माने जाते हैं। कई ऐसे व्यक्ति हैं जो उनके लिए लक्की अंक होते हैं और उन अंकों से जुड़ा वो उपाय करते हैं या फिर उन अंकों से जुड़ा वो कोई भी व्यापार करते हैं या फिर कोई भी कार्य करते हैं तो उन अंकों की वजह से उन्हें सफलता भी प्राप्त होती है। इसी के साथ ही दोस्तों, आज हम आप लोगों को एक छोटा सा दिव्य और अचूक उपाय बताएंगे। दोस्तों, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। इसी के साथ ही इस वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा ताकि अन्य लोगों को भी इस वीडियो का लाभ प्राप्त हो सके। दोस्तों, कहते हैं कि जो नौ का अंक होता है, नौ का अंक मंगल से जुड़ा हुआ होता है। कहते हैं कि नौ का जो अंक होता है, अगर इसे मंगलवार के दिन विधिवत तरीके से इससे जुड़ा उपाय किया जाए तो व्यक्ति के तमाम कष्टों से उसे छुटकारा प्राप्त हो सकता है। इसी के साथ ही दोस्तों, आज मंगलवार का दिन पड़ रहा है, तिथि मंगलवार पड़ रही है और इस उपाय को आप किसी भी मंगलवार कर सकते हैं, किसी भी दिन कर सकते हैं। दोस्तों, आज मंगलवार की शाम आप लोग इस उपाय को करें, स्त्री और पुरुष दोनों ही इस उपाय को करें। केवल आज मंगलवार की शाम इस अंक को अपने शरीर के इस हिस्से में रख लिख लेना। दोस्तों, आज मंगलवार की रात आप लोगों को किसी एक स्थान पर बैठ जाना है, चाहे वो पूजा स्थल हो या फिर कोई भी स्थान हो, वहाँ पर आपको बैठ जाना है और एक लाल कलर का आपको पेन लेना है और उस लाल कलर के पेन से आप लोगों को 3 बार अपने हाथ की हथेली में, अगर पुरुष हैं तो राइट हैंड में लिखे, 3 बार 9 9 के अंक लिखने हैं। और अगर स्त्री इस उपाय को कर रही हैं तो अपने लेफ्ट हैंड में करें, वो भी अपने हाथ की हथेली में 3 बार 9 9 का अंक लिखे। उसके बाद में आपको हनुमान जी का जो भी मंत्र आता है उसका स्मरण करें।
उसके बाद में आप चाहे तो अपने घर के पूजा स्थल पर हनुमान जी के सामने रात्रि के समय इस उपाय को करें 8 से 9 के बीच, और अपने घर के पूजा स्थल में भी दीपक को ज्वलित करें। माना जाता है कि ऐसा करने से व्यक्ति का भाग्य होता होता है, व्यक्ति के भाग्य में, व्यक्ति के जीवन में आ रही सभी प्रकार की समस्याएं, दुर्बल स्थितियां दूर हो जाती हैं। तो ऐसे में मित्रों, इस उपाय को आप सभी अवश्य कीजिएगा, विश्वास के साथ कीजिएगा, आपको लाभ अवश्य प्राप्त होगा। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। धन्यवाद जी, नमस्कार।